असलाम उलेकुम दोस्तों वेलकम टू आ निव वीडियो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे लॉग डाउन चैलेंज सीजन टू के बारे में माशाला हमने अराउंड पचास वीडियो आपके लिए लाए लोगों ने काफी महनत की वीडियो तो इससे भी ज्यादा कुछ वीडियो हम नहीं डाल पाए कि किसी में वाइस कम थी या किसी इने सीधे मुबाईल से वीडियो बनाए थे लेकिन आगे वही चलता रहेगा हम लोग कुछ अलग तरीके से भी करेंगे आगे जिससे आपको बाकि सारे वीडियो भी देखने मिलेंगे सबने इतनी महनत किये कि इसमें से विनर चूज करना तो next to impossible है और हार जीत की कोई बात ही नहीं है इसके अंदर इसके अंदर बस आप लोगों का शौक है या जो बकरे वाले हैं या मुर्गे वाले हैं उनको कैसे हमसे फाइदा हो है ये कोशिश रही और काफी अच्छा आएंगे कि फर्स सेकें इन थर्ड एंदेन कल एक और वीडियो बनाऊंगा जो मैं बाकी और साथ लोगों के नाम बताऊंगा जिन्होंने काफी अच्छी वीडियो बनाए और वो भी कुछ प्राइस के हगदार है तो आज की जो तीन विनर में उनके बारे में बताऊंगा आपको वीडियो जैसे आगे जाएगा पर सबसे पहले हम लोग एक रिवाइन करके देखते कि कौन कौन से वीडियो आए और कैसे लोगों ने महिनत की सबसे पहला जो वीडियो था हो था मोहिन खलीफा सापका जिन्होंने अपना काफी शांदार कोटा दिखाया इसके बाद में हमने पहली बार पर्शियन कैट के ब्रीडिंग सिस्टम देखा जो चैलेंजर नमबर टू थे उसके बाद हमने एक बकरी का वीडियो देखा जो फर्स टाइम शायद मैंने भी देखा था कि पांच बच्चे दी एक बकरी ने पंजाब के अंदर वो वीडिय वीडियो भी है अगर आप नहीं देखियो तो प्लीज वो वीडियो जरूर देखवा चैलेंजर नमबर थिरी हो इसके बाद में इम्रान रईस साब अलीगड से उन्हों अपने तीन बकरे दिखाए दे डी वार्मिंग के बारे में हमने जाना सलीम खान ने हनुमान गड़ स अपना ग्रेजिंग दिखाया पंजावी बकरो का बरकत भाई जोदपूर सोजद का फार्म देखा हमने उमेद खान अगेन हनुमान गड़ इम्रान भाई ने अपना पुरा ब्रीडिंग सेटप दिखाया सोजद से जुने लंसारी ने काफी अच्छा वीडियो भेजा बकर पुर्टिंग के साथ उनका भी काफी शुक्रिया अदा करते हम लोग शेक गोट फार्म हमने देखा वेस बेंगॉल से जो के ज़्यादा वीडियो नहीं देखने मिलते इस से पर शेक साब ने अच्छा अपना शेक गोट फार्म दिखाया पप्पू भाई ने अपना फार् काफी मज़ा आयता हो वीडियो देखके एंदेन हमारे सादिक बागवान भाई ने दिखाया आगरा का एक पतीरा भी देखा हमने मुहिन भाई का हैदरबादी बकरा देखा बॉंबे से ही हो वसीम भाई मेरट से मातरे गोट फार्म मुंबई कलियान हाजी मलंग के पास मैं उनका फार्म विजिट किया हूं रिदा गोट फार्म जो मैंने एक बार विजिट किया था इम्राइम भाई का फार्म में फीट का बिजनिस भी करते हैं शानु भाई हमारे रफीक भाई भ्योंडी वाले उन्होंने अपना सोज़त बकरा दिखाया हमारे यूटूब चैनल वाले हैं में से उन्होंने अपना शौक बताया तैन बाउस गोट फार्म वालोंने बताया जैड जैड एच इंदौर वालोंने बताया अपना फार्म और आसिब भाई का पतिरा का सेट अप देखा तो यह सारी चीजे हमने देखी और हमको काफी मज़ा आया अभी हम लोग अनौन्स कर देते हैं तीन जो विनर हैं फॉर्स सेकंड तर्ड एंडेन कल का वीडियो भी जरूर देखना आप लोग क्योंकि जो साथ और लोग हैं इन में से ही उनका भी नाम हम लोग अनौन्स करेंगे सारी वीडियो देखने के बाद मैं और कुछ लोगों से मशवरा करके अरौन्स पांच लोगों से मशवरा हुआ इसके बाद में जो जादा वोटों से जो जीते हैं उनका पहले बताते हैं हम लोग फर्स देन सेकंड देन आपको थर्ड बताया जाएगा और जो भी जीतेग उसको एक तो सर्टिफिकेट मिलेगा अफ Teal लोगडौन यह सब मिलेगा लेकिन एक सर्टिफिकेट मिलेगा उनको औंट डन केजिय एंगोड फीट से उनको खाने का एक पूरा पैकेट मिलेगा and then मतरान सौालिया गोट फार्म की ट्रेनिंग के लिए उनको डिसकाउंट कुपन मिलेंगे तो हमारे जो पहले विनर है जो सबसे आदा वोट से जीते हैं वो है रॉयल मुखी गोट फार्म ये फार्म एमदाबाद में है एक परसनल शौक है सोयल भाई का सोयल मुखी मैं इनके फार्म पे खुद जा चुका हूँ पहले उन्होंने काफी अच्छा शौक कराया अपने बकरे दिखाया पूरा ब्रीडिंग सेट अप घोड़े दिखाया अपने and then पूरा उनका सील का भी शौक बताया जो शेकेंड जो विनर है वह माराष्टा से हमारे जो बैक्यार्ट घोट फार्मिंग से बारे में इनैं के बताया हम माशालव। ब्रीड युदा काफी एक पूरूरे ब्रीड लाइन के बिच्चे इनके पास हमारे lockdown challenger number 14 तो ये तीन winner हमारे सामने हैं अभी दोस्तों तो मैं सबको काफी काफी congratulations बोलता हूँ और तीनों winners से मैं कहूंगा कि description में दिये वे number पे आप लोग अपना पूरा नाम आपका address and आपका जो challenger number था 9, 6 and 14 वो आप message कर दीजे मुझे whatsapp कर दीजे ताकि मैं आगे केजें गोड़ फीड और मतरा न स्वालिया गोड़ फार्म पे आपके details दे सकूँ and after lockdown आपका जो certificate ready होगा वो मैं आपके address पे courier कर पाऊं so आप तीनों का और बाकी सब का जिसने भी इसको successful बनाया बहुत-बहुत शुक्रिया कल एक और वीडियो बनाएंगे हम बाकी साथ लोगों के लिए जिनोंने काफी अच्छा काम किया है and उनके भी जो भी certificate से इनाम होंगे वो भी उन तक पहुचाएंगे इन्शाला और अभी after Sunday कल के बाद हम कौन सा challenge रन करेंगे इसकी details भी हम आपको कली दे देंगे thank you so much for watching आप लोग अपना ख्यार रखें दोस्तों अल्ला हाफिस